आज हम बनाएंगे पंचरत्न दाल। इसे पांच दालों को मिलाकर बनाया जाता है। आप इस दाल को बाटी के साथ इंजॉय कर सकते हैं, राइस के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी होती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। पंचरत्न दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ एक चौथाई कप चने की दाल ली है, एक चौथाई कप मूंग की दाल ली है। आप छिलके वाली मूंग की दाल भी ले सकते हो। एक चौथाई कप Arhar की दाल ली है, जिसे हम तुअर की दाल भी कहते हैं, और एक चौथाई कप छिलके वाली उड़द दाल ली है। आप इसकी जगह बिना छिलके वाली उड़द दाल भी ले सकते हो। एक चौथाई कप मसूर की दाल ली है। अब हम इन दाल को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धोएंगे। दालों को हमने अच्छे से पानी से धो लिया है और अब हम इसे करीब एक घंटे के लिए भिगाने के लिए रख देंगे। दाल को हमने एक घंटे भिगाया और अब हमने इसका पानी हटा दिया है। अब हम ये सारी दाल कुकर में डाल देंगे और कुकर में हम लगभग तीन से चार कप पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे और जब पानी में झाग आने लगेगा तब सबसे पहले हम इसका झाग हटाएंगे, क्योंकि ये झाग हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और लगभग एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम टू हाई फ्लेम पर पहले एक सीटी आने देंगे। जैसे ही एक सीटी आ जाएगी, गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और दाल को पाँच से छः मिनट के लिए पकने दीजिए। तो चलिए अब हम दाल का मसाला बनाते हैं। इसके लिए कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच घी लिया है। घी के गर्म हो जाने पर इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा, दो पिंच हींग और एक तेज पत्ता डालेंगे और अब हम इन्हें पाँच दस सेकेंड के लिए भून लेंगे। अब हम इसमें एक बड़े साइज के प्याज को बारीक काट कर डालेंगे। एक से दो हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई, या मिर्च आप अपनी पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। आधा इंच अदरक का टुकड़ा डाला है बारीक कटा हुआ और सात से आठ लहसुन की कली बारीक कटी हुई डाली है। इन सभी को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि प्याज सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो ये देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है और ये सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें दो टमाटर को बारीक काट कर डालेंगे और टमाटर डालने के साथ ही मसाले डाल देंगे। हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच नमक लिया है ताकि टमाटर फटाफट से गल जाएं। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाला है। अब हम मसालों को टमाटर के साथ अच्छे से भुनेंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं।
अब मैं यहाँ दो से तीन टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ ताकि मसाले हमारे जले नहीं। अब टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएं। इसमें हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। मैं इसे पहले डालना भूल गई थी। और ये देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, मसाला भी भुन गया है और साइड से घी भी निकलने लगा है। अब हमने यहाँ तीन लौंग, चार से पाँच काली मिर्च और एक बड़ी इलायची ली है। तो पहले हम बड़ी इलायची के बीज निकाल लेंगे और अब हम इन तीनों को अच्छे से क्रश कर लेंगे। आप चाहें तो इन तीनों को तड़के में भी डाल सकते हो, पर इस तरह से क्रश करके डालेंगे तो ये मुंह में नहीं आएंगे। और इन्हें हम मसाले में डाल देते हैं और एक मिनट के लिए भून लेंगे। इससे दाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए अब हम दाल को देख लेते हैं। कुकर में से प्रेशर पूरी तरह से निकल गया है। अब हम इसे खोलकर चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दाल जो है वो पूरी तरह से गल गई है और इसमें दाल के दाने भी दिख रहे हैं। बस इसी तरह का टेक्सचर हमको चाहिए। और अब हम इस दाल को मसाले में डाल देते हैं। अब हम दाल को मसालों के साथ पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी ये दाल बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, हम इसमें पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। हमने दाल को अच्छे से मिक्स कर दिया है। मैंने कुकर में ही एक कप पानी डाल दिया था और इसे गर्म कर लिया था। इसे हम दाल में डाल देंगे। आपको जैसे गाढ़ी या पतली दाल चाहिए आप उस हिसाब से इसमें पानी डाल दीजिएगा, लेकिन जब भी पानी डालें गर्म पानी डालिएगा ताकि दाल का टेस्ट ख़राब ना हो। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद हम दाल को लो फ्लेम पर पाँच छः मिनट के लिए पकाएंगे। हमने दाल को पाँच से छः मिनट के लिए पका लिया है। आपको यदि दाल गाढ़ी नहीं चाहिए तो आप इसमें और पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा पतला भी कर सकते हो। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला और साथ ही हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और कसूरी मेथी, हरा धनिया और गरम मसाला डालने के बाद दाल को एक मिनट और पकाएंगे। और ये लीजिए हमारी दाल बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब हम दाल का टेस्ट और बढ़ाने के लिए इस पर ऊपर से एक तड़का लगाएंगे। इसके लिए हमने तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच घी लिया है। घी को अच्छे से गर्म हो जाने दे और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को अच्छे से चटकने दीजिए। जब जीरा अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें दो से तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे। साथ ही एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और दाल में ये तड़का लगा देंगे। इस तरह से फ्राई किए हुए जीरे का तड़का बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो फ्रेंड्स, ये हमारी दाल बनकर बिल्कुल तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।